सेशन्स कोट ने ये कोट की ओर्डर सेट असाइड की थी जूडिशिल कस्टडी से अब पुलीस कस्टडी देने के लिए बोला है तो आज आदिल खान दोरानी को आर्थरोड जेल से वापिस लाया जाएगा रिमान में पेश किया जाएगा और आगे फिर कोट क्या करते वो अ हम अल्री बहुत सारे प्रूफ दे चुके हम खाली कोट में यही रिक्वेस्ट करेंगे और सरकारी वकील भी यही रिक्वेस्ट करेंगे कि उसको पुलीस कस्टडी जादा से जादा दिन दी जाए आज आज मैसुर पुलीस का क्या रोल रहने वाला है वो यही पे खड़े ह होता है जैसे वालगुने ने कहा कि ओशिवारा पुलीस सेशन या मैसुर पुलीस अभी देखते हैं क्या होता है मैसुर पुलीस का कुछ पायाना कोई नया केस नहीं हम कोट में बोलेंगे अभी कुछ पुल के मतलब नहीं है जो भी केस हमारी एफायर है फॉर्दर स्टेट्मेंट में वही हमारी केस जज ने चुटी मारी है तो केस जीतने का यह तरीका नहीं है आप लीगली जाओ और अच्छी तरीके से प्रिंसिपली काम करो मौरल और प्रोफेशनल एथिक्स कुछ होते है अगर आपके हाथ से बाजी निकल रही है इसका मतलब यह नहीं है कि आप जूट बोल रहे हो धंकी देने के लिए हमारे पास टाइम ही नहीं है और क्यूं देंगे धंकी जब हमें कोट से जस्टिस मिल कोट में हम महनत कर रहे हैं कोट से हमें सारी चीजें हम लीगल ही जा रहे हैं तो हमें इलीगल काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है यह सब पैत्रे हैं ना हारने वालों के होते हैं जीतने वाले कोट में जवाब देते हैं कोट में जवाब बिलकुए मेरी एड़ोकेट ने कह पर आदिल के कैसे जूट है लगा रहे हैं को लगता है यहारने के वज़े से लग कर दों इसकी तरफ से जो आता है जो उनको इनका स्टेटमेंट देने हैं देने दीजिये हमें उसका जवाब नहीं उनके पास काईदा है और आदिल टो जेल में तो किसे धंगी दी, उनके वकील को दी क्या, और उनके वकील, वकील, तो उनको, उनकी मॉम को, ठीक है, इतने दिन नहीं दी धमकी, आज उनकी मॉम को धमकी जा रही है, मेरा तो मैं फोन करती हूं, उनके मॉम